नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे YouTube चानल भारत योजना पर आज हम बात करने वाले हैं आप उन्ही सरकार पोटल उत्राखंड के बारे में तो उत्राखंड के सरकार ने आप उन्ही सरकार पोटल इसलिए लॉंज किया है ताकि जितने भी student लोग है या जितने भी लोग है उत्राखंड के वो घर बैठे ही कोई भी certificate को सुधार सकते हैं बनवा सकते हैं आजकल जितना भी काम है सारा चीज डिजिटल हो जा रहा है उसी को देखते वे उत्राखंड सरकार ने इस योजना को निकाला है ताकि आप घर बैटे ही कोई भी certificate बनवा सकते हैं तो अगर आपको अपने certificate सुधार ना है या बनवाना है तो आपको इसके official website पर जाना होगा आने के बाद आपका इस प्रकार से homepage खुल जागा यहां पर आने name, last name, mobile number, date of birth, तहसील आपको यहां से अपना देना है, district select कर लिजिए, address अपना देना है फिर यहां आप select कर लिजिए किस हिंदी या इंग्लिस या दोनों में से किस चीज़ से आप अपना notification चाहते हैं आपके mobile पर notification जाएगा तो इसको select कर लेने के बाद आपको submit पर क्लिक क कर देना है, citizen login पर यहां पर user id आप जो email id दिये हैं वो देना या फिर mobile number दे सकते हैं और आपके mobile पर password आ जागा, वो password यहां देना है, इस capture code को आपको यहां पर भर लेना है और sign in पर क्लिक कर देना है, इसके बाद आप sign in हो जाईएगा, तो sign in होने के बाद आपको यहां ऊ certificate बनवाना चाहते है, revenue department, skill development and employment, पंचायती, राज department, fisheries, minor irrigation, तो वो आपको select कर लेना है, select कर लेने के बाद आपको next page पर चले जाना है, जैसे ही क्लिक कर लेगा, आपको next page खुल जागा, अब next page पर आपको यहां पर select कर लेना है, service, कि service के लिए आप करना चाहते है, apply, जैसे यहां class 10th के लिए है, class 12th के लिए correction करना है, तो वो आप select कर लेजे, जैसे ही इस पर select करते हैं, click करते हैं, तो आपको next page खुलेगा, तो next page पर आपको यहां देखिए, department select कर लेए, service select कर लेए, फिर आपको नीचे यहां बोरा है, mandatory document, choose document to upload, आपको यहां फिर आपको ID proof of student जो यहां से आप apply कर सकते हैं,